चलिए शुरू करते हैं Error of adjective की sheet और पहली error हुई firstly ध्यान रखना कि firstly कोई word इंग्लिश में नहीं होता और इसकी जगा correction होगा first firstly की बजाए बाकी सब होते हैं secondly, thirdly लेकिन firstly नहीं होता है तो first you should think over second question देखो the driver tried his best to avoid the accident by bringing the car to a और ये आगया suddenly और होना चाहिए थे इसको sudden stop suddenly तो adverb हो गया तो correction होगा sudden sudden stop question number 3 the sunrise hotel was fully और ये देखो गलत हो गया was equipped होगा past tense third form का adjective आपने पढ़ा था तो पूरी तरह से सुसजित था less था equipped should be the answer फिर question number 4 between Vijay and Raj अब गौर करो दो लोग हैं विजय और राज और इन दोनों में अगर तुलना हो रही है तो superlative the most की जगा होना चाहिए था क्या more है न दो लोग हैं तो more के use होगा अच्छा और from all accounts I learn that he is the best and honest अब देखो ये गड़गड हो गया the best the superlative एक बन गया और and के बाद honest की जगा यहां क्या होना चाहिए था honest का भी superlative लिया जाएगा तो honest का superlative क्या होगा the most honest the best and the most honest member of the cabinet कई बार ये भी किया जाता है कि जब दो adjective समान सभाव के होते हैं तो दूसरे वाले adjective के साथ the नहीं लगता तो ये sentence का correction ये भी बन सकता था कि I learn that he is the best and most honest member of the cabinet लेकिन चाहा क्योंकि यहां पर दोनों एक साथ एक सभाव के नहीं हैं इसलिए the honest रखा जाए अब देखो ये है he is too intelligent to make a mistake अब तुम देखो तू और तू का pair बनता है तो तू और आगे infinitive भी है तो ये वैसा ही आसान question है जैसे तुमने पढ़ा था पहले भी के he is too weak to walk इसी तरह he is too intelligent to make a mistake वो इतना intelligent है कि उससे mistake नहीं होगी तो ये sentence तो बन गया no error समझ में आ रहा है 2 और dash 2 लगाते हैं तो negative बनता है तो इतना intelligent है कि उससे mistake नहीं होगी 2 week to walk की तरह तो ये no error बनाओ अब ये देखो the flood situation this year is और देखो superlative आ गया worst और आगे क्या लगा है than तो जब आगे than लगा है तो फिर worst की जगा comparative worse होना चाहिए worse than फिर इसमें देखो some people गौर करना get used to तो तुमको पताया था हमने जब used to पड़ाया था कि used to से पहले अगर verb हो यहां get है ये पताहिए अब यहां बिद आगे देखो अब यहां लगा है तो अब यहां लगा है very easily और आगे क्या लगा है than तो than है तो very का use होने से रहा अगर than है तो than का पेर किससे बनता है more से तो more easily than others do ठीक है? अब यह देखो Of all the friends तो अब सारे दोस्तों में I have had जो इतने भी दोस्त मेरे हुए है अब सारे दोस्तों में he की बात कर रहा है तो सारे दोस्तों में अगर he की बात कर रहा है तो superlative तो यहां सही लिया गया है यह दो में होता तो comparative लेते तो Of all the friends I have had he is the most helpful यह तो superlative हो गया और आगे देखो क्या लिखा है? AND के बाद तुमको parallelism पढ़ाया था तो अब यहां less तो गलत आ गया अगर पहला वाला superlative है तो दूसरा वाला भी superlative होना चाहिए तो क्या आएगा? least arrogant तो दो superlative हो गया है the most helpful और दूसरा least elegant ठीक? अच्छा अब अगला question देखिए His father scolded his son ठीक है उसके father ने scold data for spending his कैसा money hardly earned hardly हम लोगों ने पढ़ा था adverb में बात हुई थी hardly क्या मतलब होता है? मुश्किल से मत बोल देना hardly माने negative हो जाता है और ये पैसा कैसा है? मेहनत से कमाया गया तो hardly तो गलत हो गया hard होना चाहिए hard earned money हुआ तो मेहनत से कमाया गया पैसा हो जाएगा अच्छा अब ये देखो early rising यानि जल्दी उठना brings out देखो बटाई यहां तो ला phrase यूज हो रहा है bring out the good नहीं होता है bring out the best होता है bring out the best मतलब उसकी सबसे अच्छी quality उजागर होती है bring out the best खुदी एक पुरा phrase हुआ तो brings out the best in a writer question 12 at the end of the second world war the USA was stronger than any country in the world अगर एक नाउन की तुलना उसके अपने वर्ग या प्रकार से की जाए तो any और ओल्दा के साथ क्या लगता है other तो यहाँ पर आना चाहिए था any other country in the world यहाँ पर गलत हो गया यहाँ आएगा other country in the world understood USA के तुलना दुनिया की किसी भी देश से करेंगे तो अधर लगाना पड़ेगा question number 13 he can play आप can play तो अबर्भ हो गया तो he can play as good as right ओहो as well as right he can play as well as right अब जब दो वर्ब हैं तो वर्ब के लिए हमको चाहिए एडवर्ब as well as the principle was enough kind यह तुम जानते हो कि enough kind गड़बर हो गया enough kind की जगा क्या होना चाहिए था kind enough enough हमेशा किस के बाद आता है adjective के बाद तो पहले kind आएगा फिर enough आएगा याद है यह point question number 15 he is making matters a lot more words अब देखो a lot more or words यह क्या बन गया double comparative बन गया more भी है और words भी है यहाँ पर क्या होना चाहिए था काइदे से यहाँ से आप खाली more को हटा दे ठीक ना तो अगर more हट जाएगा तो यह काम सही बन जाएगा तो a lot worse हो जाएगा अकेला comparative बन जाएगा अच्छा फिर है the books for the new course are expensive और फिर देखो क्या रिखा है than अब अगर यहाँ than दिया है तो फिर more फिर गाएवे देखो तो यहाँ क्या ना चीता more expensive than तभी तो पेर बनेगा अब बन गया more expensive than the books for the old one तो than देखा तो more काना जरूरी था अब बेटा यह ध्यान से पढ़ना exam question है according to the recent census census होता है वो जो population की counting वेरा करते है तो अब देखना the population of Mumbai is greater than Delhi error of comparison comparison क्या है यह is greater than यह comparison हो गया अब देखो तो the population of Delhi की तुलना the population of Mumbai की तुलना Delhi से हो रही तो क्या missing है तो Delhi की भी population होने चाहिए और Delhi की population के लिए हम क्या ले सकते है population singular है तो लिया जाए that और फिर of अब यह that किसके लिए आया population के लिए अब बन गया सही parallel Mumbai की population और that आया दिल्ली की population अगर इसमें confusion हो तो जरा वो notes देख लेना चेक करना उसमें मिल जाएगा तुमको यही sentence question no.18 everyone felt that the big glittering diamond was most unique अब unique हम लोगों ने पढ़ा था absolute word बे और absolute word के साथ super little नहीं लगता तो इसको सिर्फ आप यहां से हटा दे was unique next the angry man walked hurriedly into the crowded room अच्छा जल्दी से आया and shouted अब देखो shouted है verb और जब verb है तो loud नहीं होगा इसका adverb बनाईए shouted कैसे तो आप कहेंगे loudly basically जहां पर adjective यूज होना चाहिए तो माँआ अड़ब यूज हो रहा है जहां एड़ब यूज होना चाहिए बहाँ पर adjective यूज होना shouted verb है तो फिर उसके साथ adverb loudly आएगा और last question इस lecture का there is no one whom I esteem esteem ने इज़द करना है हूम यहां सही है क्योंकि subject से पहले लगाया तो हूम सही है तो कोई ऐसा आदमी नहीं जिसको मैं ज़्यादा इज़द देता हूँ esteem verb है तो highly भी लिखा है ठीक है बहुत उचे स्तर पर ओहो देखो फिर वही आगया then आगया तो फिर जब then आगया तो फिर इसका साथ ही वापस लाओ more highly than ठीक तो adjective sheet complete और जैसा कि तुम देख रहा होगे अगली sheet adverb की next turn पर thank you